हलो दोस्तो गेम अफ इलेक्ट्रोनिक्स में आपका स्वागत है दोस्तो आज आप जानेंगे कि बिदाउट मल्टिमीटर एलेडी के परतिक पार्ट को कैसे टेस्ट करें यहाँ पे मैं आपको एक अच्छे तरीके से शौट में पांचे मेट के अंदर समझाऊंगा कि परतिक वीडियो देखिये बिल्कुल सम्झ में याईगा ऐसा हुए निशकता कि वीडियो देखने के बाद आपको समझ में नहीं है और उसके लिए आपको मात्र क्या लेना मत्र मंत्यमीटर आपको लेना नहीं है एक कंज्टीनृटीड टेस्टर लेना है इसे भी आप क्लम मडी कपन है कि धिया और क्लती चुम्पल बात चीस्ट शेश्टाप अप्ल लगाना है अगलाए चीस स़ propag यह हो जाएगा अगर आपको लेकिन मैं हसा करता हूँ कि आप इतना दिन तक गेम एक इलक्ट्रोनिक्स परिवार से जुड़े हैं तो आप इतना जरूर कर पाएंगे सबसे पहले मैं आपको बता दूं सर्किٹ सुरू यहां होता है ठीक है तो पर फिर क्वाइल हो गया फिर कपर चीटर फिर आपको यह टार्सफर्मर ठीक है उसके बास रेक्टिफायर ठीक है और यह डायोड तो आपको पते प्रतिक पार्स का कैपस्टीयटर ये ट्रांस्ट फोर्मर और आपको यह आईसी लगी हुए यह बीए कप्र काला केपसिटर ही है ठीक है और यह समीड रैस्सेंस है और डाइओड हो गया और छेक्टि Все फायर हो गया ठीक है बस इतना ही जानिक नाम यहीं काफी है और इसका जो वीशिक नाम से इतना आपको बता देता हूं एक कित मैं और ले लहाँ देखें रस्टेंस करने दोरान पहले तो मैं बता दूसका वैलू क्या होता है लगवग लगवग आपको रेस्टेंस डालना है तो आप 10 से 100 तक कोई भी डालिए आपका काम करेगा और रेजिस्टेंस के कलर कुट पर भी मैं वीडियो डालने वाला हूं वह जल्द ही आपको मिल जागा देखिए सबसे पले से म가 राल शार यहां पर दोनों दोन लगा हिर में यहां इसको जलना चाहिए जो कि नहीं जल रहा है इसका मतलब यहां झालटो यह यहीड पापका आपका इस Kid तो आप अएधर से भीचे कर सकते हैं मतलब कर रइज एक्रिन्स खराब है थिक्शे कि से भीचेंच इतना साअट रेजिस्टेंस है ठीक है मैंने आप लोग लिए जमा कर रखा कि इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा तो आप लोग को मैं समझाऊंगा जैसे देखें सब खराब है ठीक है यह देखिए उपर से बिल्कुल सही दिख रहा है ठीक है लेकिन आप इसका कडियोटी चेक करेंगे यह देखी अब देखिए इससितरा अगर बताता है तो सही है नहीं बताता है तो किया है खराब है एक और रेस्टेंस मिल्सको चेक करते हैं यह बता रहा है इसका मतलब यह सही है तो आपको ऐसे चिकरना यह खतम हो गया समझ में आगे आपको अगर रेडिंग दे बताए तो सही है कम बताए थोड़ा ज्यादा बताए अलग बात है लेकिन बताना चाहिए और अब आया डायोड का नंबर ठीक है डायोड में देखिए डायोड को एक साइट से बताना चाहिए एक साइट से नहीं बताना चाहिए इसमें दोनों साइट से बता रहा है तो यह भी डायोड खड़ाब है अब कोई भी दूसरा डायोड में चेक करके भा रहा हूं ठीक है अब यह डायोड को चेक कीजिए इसमें से आपको इस वह हैं वह इस सउदिंग है और इस सदम मतलब क्या है यह इस और यह यह ंपन दिजिया नंग रहा है उसका मतलब यह नहीं ददेखनाए घर्स आफलstellब है तो फूलिज को हिसक अब अब इसको प्लट डीजिए यहां पर यह तही है यह डायवट जो है यह open है मतलब कोई साइट से इसका value ने दे रहा है यह open है और उसके बाद यह जो है यह short है दोनों साइट से दे रहा है ठीक है तो आप डायवट को भी अच्छा से समझ गहा है य creamy नहीं आना चाहिए अन्य कर्णी तो सबक उठाता हों इसमें रिडिंग नहीं है कि सैट से कोई रिडिन याइए इस चाइड में डेखा कि कोई रिडिन नहीं आर था वो klar था क्योंकि वो उपमें Crash इसमे कोई रिडिंग नहीं आ रहा तो यह सही है इसीज पर धियान दिया आपका आतो आम है इसमें बीर ब्रेटा के sms की लिए अब मैं दिखा लेता हूं इसको आपको दिखा लेता हूं तो तो आब करzil करें निकाल के इसके एक लगा है कि इसके बैए के सानजी el remembers pare- Feast होता है तो बेहतर रहेखा कि निकाल के श्ब्राँ F cylinder यसे निकालके चीङ कीजिए ठीक है देखिए आपको पीए पैसे चेक करना ठीक है एक साख और आच गोई नहीं पया इसे Sü'' मतलब धिफाइट के लिएक साही है किसी साघे से खराब है तो समझें खराब है जो एसी को डीसी मदलता है ह bisog ör Church और सब्सक्राइब कर से चार र этот का力 इक काम पलिए अब देखर को कैसा टेस्ट करना आ अहां जाए यहां से मैं यहाँ टेस्ट कर रहा हूं तो यहां पर देखिए रिडियर दे राहा है आपको ठीक है एक साउथ से देना चाहिए और दूसरे साउथ से नहीं देना चाहिए जिस तरह डायोड चेक कर रहा था रहा है मिल्कुल उसी firearm कि यहाँपे दोनगों साफ Whats से दे रहा है इधर पहसा दिखकत हो रहा है आप इसको आप होल्ड करके चेक कर सकते हैं या फिसी दोस्त का हम लेके लिएक से बीटिंग आ रहा है इधर मतलब यह डाइट का यहां देखिए आप यह से चेक किया इधर एक रिदिंग आ पूझी साध में कोरी करते में पीधर साजक्त सस्पारा बढ़ा है लेकिन इसमें आपको तो दोनों साट से दोनों साट कर दे रहा है इसका मतलब यह रेक्टिफायर भी खराब है सौट है तो आप टेस्ट करना जान गए अब कैपसीटर ठीक है यह सब कैपसीटर यह रिस्टेंस हो गया क्वाल क्वाल में भी आपको रेडिंग आना चाहिए ठीक है देखे को चीक किजिए मैं दो कैपसीटर लिया हूं अब देखिए इसमें रेडिंग हलका सा आके चले जाना चाहिए आके चला गया ठीक है फिर अपोजी सेट लगाएंगे आप ठीक है आके चला गया इसका मतलब यह कपसीटर सही है अगर लगाने से कोई फरक नहीं पड़ता पर जैन के वह वह सॉट थैसे देखिए यह का बिल्कूल शॉट है ऐसको का इसे बदाट बीकूल इसका मतलब यह कृप साट है लेकिन यह सही है और अगर टच करने से कोई कोई आको बोल्टेज इसमें आग लाइट इसमें आके बढ़के घटे नहीं तो समझे कि यह ओपन है ठीक है बिल्कुर जिस्टर डायड में हो रहा था एक कंडिशन था सौट का एक ओफिन का और एक सही का तो आपने देखा लगती है कुछ में बारे भोल्ट की चार भोल्ट की जो LED होती है उसको आप असाने से टेस्ट कर सकते है ठीक है तो देखे कोई भी एक LED आप लीजिए जैसे यहां देखिया यह जल रहा है जैसे आप उसको सप्लाई देंगे जल जागा एक साट से जलेगा और दूसरे साइ टेस्टिंग नहीं करनी रहती है आपको बस यह ही सब देखना रहाता है कि आपको लेग जो है वो सोट है कि यहां पे देखिये सही आपन नहीं मतलब कि आ सही बता रहा है ठीक है आप कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए अगर कोई रीडिंग आता तो समझे कि I.C. खराब स भी आप समझ सकते हैं आई सी घ्राब है जिंडरली आई सी जल्दी खराब नहीं होता है यह सब कॉंपोनेंट खराब जाते हैं सबसे ज्यादा खराब होता है रेजिस्टेंस एमोवी ठीक है और यह सब कैपसीटर तो इसमें मैं बता दूं कि बॉल्व बिलिंग करें तो यह कैपसिटर लो जले केपसिटर बिलिंग कर तो इसको भपावने से ऐसा होता है अब इसको कैसे करना मैं वह भी बता रहता हूं ठीक है आशा करता हूं कि अब एक चीज छूट रहा था जो कि ट्रांसफर्मर्ट सब्सक्राइब तो टैंस फर्मार में भी रिडिंग आना चाहिए एक निकांर में क्या होता देखिए है आपको यहां पर ट्रांसपरों किसी में 3 लेग होगा किसी में चार लेग होगा लेकिन आपको दो लेग ही मतलब सिर्फ एक से जाके दूसरे एंड में जूड़ जाता है यहां पर देखिए रिडिंग आना चाहिए जैसे रिडिंग आ रहा है ठीक है अगर रिडिंग नहीं आ तो समझें कि यह खराब है तो लगवा लगवा सभी पार्ट्स का जांच करने का आप जान चुके है अब रहा गया इसको कैसे जीपेर करें ठीक है निए टिएओं देखिए अब मैं एक आक जैसे यहां पर देखिए रेजिस्टे ऐसे पहले आपकर रेजिस्टेंच देख करना यहांख एक यहां скर्लीले किस्टा है तो ने Tillod skincare तो कमदलब क्या है रजिस्टेंस ओपन है रजिस्टेंस को तो बदाना लेगिन सबसे पहले आप रजिस्टेंस कभी नहीं बदलिए राइस्टेंस बदलने से पहले MOV यह जो है MOV ठीक है इसको जरूर्ट जिक किजिए तो कि देखिए यहां पर लगा हुआ है ढां मत्ichen के इक साथ से कि यहां भी सोटिंग इसका उने कराहां है और उंतक हостankी जोए आभघी ऑका खराब हमें चाईन के कारण ही क्या होता आपका सरकृत सोट हो जाता है जब सोट सब्सक थे फूराइं तो उसको बचाने के लिए यह resistance की तरह काम करता है जल जाता है और circuit को break कर देता है जिस कारण आपके घर की supply disturb ने होती यह ball काम करना बंद कर देता है तो अब आपको क्या करना है एक अच्छा सा MOV लेना है और एक resistance लेना है तो देखिए यह resistance को फिर आप check करें में ठीक है रिडिंग आना चाहिए MOV में रिडिंग नहीं आना चाहिए MOV में रिडिंग नहीं आ रहा है ठीक है अब मैं इसको रिप्लेस करता हूं कि विडियो दिखाने के लिए कम से कम टूल्स का जो इस्तिमाल कर रहा हूं ताकि आपको यह ना करना पड़े मेरे पास इतना टूल्स नहीं है बहुत दोस्त कहते हैं कि भाई मेरे पास इतना टूल्स नहीं है से चिपनें टूल्स से भी आप काम कर सकते हैं से मेल्टीमीटर नहीं है कोई बात नहीं है मेल्टीमीटर की जरूउत भी नहीं लगेगी आपको एक पार दूँalnya कि बित्वन और गया है और के पास कोई दिवाइस का और दो बैट्टी खर दिया थ्वास 70 लागे है अब सब्सक्राइब कि आपको गलती से भी यह ना हो कि दूसरा लेग किसी में टच हो जाए दो लेग आपस में गलती से भी टच ना हो इसका ध्यान आप जरूर रखें अब सप्लाई दिने की बारिया आप इसको बॉड़ी में लगाकर टेस्ट कर सकते हैं लेकिन मैं इसमें अलग से सप्लाइब देखें एक पर आप देख लिए यहां जो सॉर्टिंग थी वो जा चुकी है देखिए सही है कोई सॉर्टिंग नहीं है ठीक है कोई यहां सब्सक्राइब जलता था यहां कोई आप चाट बना ले मैंने जैसे से बताया उसी तरह ठीक है अब देखिए मैं अलग किसी तार की माध्यम से इसको टेस्ट कर रहा हूं जहां जहां भी वायर्स जुड़े हुए है दोनों आप उनको वहां वहां जोड़ें आपको तो आप सीधा इस जो वायर्स निकले हुए बाहर उजहीं दोनों पर जोड़ सकते हैं कि ध्यांता है कि एक्स्ट्रा जो लेगा वह कहीं और टाश नहीं हो ठीक है तो आभी आपको सप्लाइट देखें दिखाने जा रहा है देखिए सप्लाइट देते ही आपका जो बॉल्ब है जल गया तो इस वीडियो में आपने जाना यह लेडी को कैसे रिप्यर करते हैं ब सब्सक्राइब करें मिलते करें वीडियो में धन्यवाद